नमस्कार दोस्ते मैं सुवाद सुवागत करता हूँ अपने YouTube चैनल टेक इनर्सिया में आज हम बात करते हैं कि इस सेशन में कि IRCTC पे अंलाइन टिकेट भूट कराने के लिए अपनी ID कैसे बनाए IRCTC के अपनी ID बनाने के लिए सबसे पहले आप Play Store से IRCTC Real Connect आप को डाउनलोड कर ले IRCTC Real Connect आप को डाउनलोड करने के बाद उसे ओपन कर ले और इसमें देखी आ रहा है आपका फॉम कुल के जिसमें लीचे लगा है रेजिस्टर आप उसको ओपन कर ले रेजिस्टर को रेजिस्टर को ओपर करने के बाद आपका न्यू यूजर का रेजिस्टेशन फॉम आ गया है इसमें कहरा है सबसे पहला यूजर नेम यूजर नेम में आपको तीन से 35 करेक्टरिस्टिक देने हैं जिसमें केवल आपकी लेटर रहेंगे और नंबर रहेंगे कोई भी इसपेसल करेक्टरिस्टिक नहीं रहेगा इसपेसल करेक्टरिस्टिक का मतलब हो गया ना तो आप दो इंसकेㄷैन में आप टेसिक करेंगे न आप इसके reference करेंगे नहीं आप उसस पर कि अभिए दो करेंगे तो चलिया अगर मोले हम आई डी बनाते हैं और उस पर उदने हम जिसमें अगर आपका green हो जा रहा है इसका मतलग क्या हुआ कि आपका username IRCPC पर select हो गया है अगर यह red हो जा रहा है जिसका मतलब आपकी username पर कोई गल्पी हो है अगर red होता है तो आप उसको सही करिए और फिर से change करिए अब password पर आते हैं, password में क्या कह रहा है कि minimum 8 characteristics और maximum 15 characteristics होने चाहिए और कम से कम एक small और एक capital letter और numerical digit होने चाहिए इसमें भी कोई special characteristics आप नहीं दे सकते हैं तो आप कोई भी अपना एक password बना लीजिए जिसमें इसे हमने मालेजे बनाया अपना एक password बना लिया अब इस password में red क्यों आ रहा है क्योंकि हमने कोई भी एक भी लेटर हमने capital नहीं दिया है तो इसको हम capital कर देते हैं अब देखते हैं इदे के green हो गया इसका मतलब कि हमारा password क्या कर लिया गया सेलेक्ट तो आपने जो password डाला सेम confirm password में डालेंगे फिर आता है first name middle name और last name जैसे मेरा नाम अगर सिवांसु सिंग है तो मेरा first name क्या हो जाएगा सिवांसु और middle name मेरा कुछ नहीं है तो last name क्या हो जाएगा सिंग हो जाएगा अगर कुमार होता सिवांसु कुमार सिंग तो मिडिल नेम में क्या जाता कुमार हो जाता दोस्तो उसके बाद आप डालेंगे डेट आफ बर्ट में आप साथ सतंब्र से सतंबर 2001 को select कर लेंगे और अपना डाल दीजे मेल हैं तो आप पी मेल जंडर मुबाइल नमबर में आप ऐसी मुबाइल डालेंगे जिस मुबाइल नमबर का यूज आयार सीटीसी के साइट पे कभी ना हुआ हो और इमेल आइडी भी आप वही इमेल आइडी डालेंगे जिसके यूज़ कभी भी आपके अगर आपको इमेल आइडी बनाना नहीं आता तो आप हमारे दिसकी वीडियो को देख सकते हैं इसका लिंक में अपने इस्क्रिप्शन बाक्स में डाल दूँगा जहां आपको यह बता जाएगा कि आप गूगल एकाउंट कैसे बनाएं इमेल एकाउंट कैसे बनाएं फिर इसके बाद जब सारे फॉर्म को आप फिल कर दिये तो आप नेक्स्ट का अप्शन करके आगे चले जब आप नेक्स्ट फिर इसके बाद हम पासवर्ड डालेंगे इसमें दोस्तों पासवर्म बाद यह आपका एक फॉर्म खुलके आया कहरा जिसके जनरेट पिन में क्या होगा आप कोई चार अंकों का कोई एक पिन बनाएं जिसके हल से कभी भी आपको आईडिया और पासवर्ड बार बार नही क्या करेंगे सम्मिट कर देंगे अब अगर मालिजे आपको लखनौ से कानपूर जाना है तो उपर फ्राम पे आप टिक करिए जहां भी एंजे लिका है वहाँ पर आप क्या टाइक कर दिजे लखनौ और आप कहा जाना तो टू के सामने आप क्या करिए आपको जाना है को फिर आपको किस डेट में जाना वो डेट आप सेलेक्ट कर लिजे और सर्च ट्रेंड कर दीजे तो दोस्तों इस तरह आपको अगर ये वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन जरूर रबाएं कि अगर हमा आपको कर दोस्तों